आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम कोई भी video poster किस तरह से बना सकते हैं। जैसे हमारे पास एक तो सीधा पोस्टर होता है और एक चीज़ ये होता है कि हम उसके अंदर वीडियो भी लगा सकें और पोस्टर भी आता रहे। तो इस तरीके का हमें पोस्टर बनाना हम सीखेंगे। तो सबसे पहले कोई भी बैकग्राउंड लेंगे, यहाँ से कोई भी बैकग्राउंड हमने जैसे ये बैकग्राउंड ले लिया, इसको कंट्रोल ए करके कंट्रोल एक्स करके इसको हमने कट कर लिया यहाँ से, और कंट्रोल एन करके यहाँ से एक नई फाइल ले ली। जैसे मैं इंचेस के अंदर यहाँ पे फाइल ले रहा हूँ पाँच और सात की, और जो कि तीन सौ पचास इसका रेजुलेशन रह जाएगा। रेजुलेशन हम थोड़ा इसको बढ़ा भी सकते हैं ताकि थोड़ा अच्छा दिखे। इसको ओके करेंगे और इसको हम बंद कर देते हैं, और यहाँ से इसको बड़ा कर लेंगे और कंट्रोल we से वो बैकग्राउंड हम पेस्ट कर देंगे। तो हमारे पास ये एक बैकग्राउंड आ गया इस तरह का, और इसको यहाँ ले आके इंटर कर देंगे। ओके कर दिया हमने, और फिर इसको फिल्टर में जाके ब्लर करके और इसको गॉसियन ब्लर कर दिया, ताकि इसके अंदर हम कोई भी टेक्स्ट लिखे तो भी हमको पूरी तरह से दिख सके। ओके करेंगे। अब हमें यहाँ पे मैटर लिखना है, जो जो भी लिखना है मैटर, जैसे हम मैटर लिख रहे हैं यहाँ पे पोस्टर का, जैसे हमने ऊपर नाम दे दिया हेडिंग का, और ये किस चीज़ के लिए है, ये पोस्टर हमारा किस चीज़ के लिए है, ये तो जो संस्था का नाम है उसको ऊपर आ गया, और ये किस चीज़ का पोस्टर है, किसके लिए है, वो यहाँ पे आएगा। जैसे हमें अगर जैसे इसमें देना है श्री श्याम फागुन महोत्सव चल रहा है अभी, तो इसका हेडिंग है श्री श्याम फागुन महोत्सव, ये इसकी मेन हेडिंग है। तो इसमें क्या करेंगे, जैसे श्याम, श्री श्याम इसमें बड़ा होना चाहिए क्योंकि ये इनका मेन है, तो इसको थोड़ा बड़ा कर लिया और फागुन महोत्सव को छोटा करके यहाँ से कट करके और यहाँ पे कंट्रोल टी करके यहाँ पे ले आए, इसको हम यहाँ रख देंगे इस तरह से। तो एक थोड़ा सा इसलिए अच्छा लगने लगा। श्री श्याम को हम और बड़ा कर लेते हैं यहाँ से, ये कर लिया हमने, और इसको हम यहाँ ले आएंगे इस तरह से। अब इसके अंदर हम डेट डालेंगे कि उनकी डेट क्या है। उनकी डेट जैसे एक मार्च को अभी चल रहा है, उनकी डेट है एक मार्च।
2023 को बुधवार। अभी का ये चल रहा है, श्री श्याम फाल्गुन महोत्सव चल रहा है अभी, तो हम ये डेट डाल देंगे। ये हमने डेट डाल दी। अब इसके अंदर श्री श्याम जी की हम फ़ोटो लगाएंगे। जैसे हमारे पास कोई भी अगर श्री श्याम जी की फ़ोटो है यहाँ पे, जैसे हमारे पास ये फ़ोटो सेव है, इसको हम यहाँ ले आएंगे इसके अंदर। ये हमने फ़ोटो रख दी यहाँ पे, यहाँ पे रख दी फ़ोटो हमने, और श्री श्याम को यहाँ पे ले आए। तो ये इसका मेन जो हेडिंग है ऊपर का, ये हमारा बन गया है। अब इसके अंदर जो कलाकार आ रहे हैं उनकी हम फ़ोटो लेके आएंगे। जैसे ये तेजी ब्रदर्स है, इनकी हम फ़ोटो लेके आएंगे यहाँ से कट करके, और यहाँ से कटिंग ये फ़ोटो की हमने कर ली है, और यहाँ से इनकी फ़ोटो कट करके और अपने पोस्टर के अंदर लेके आएंगे। ये हम पोस्टर के अंदर फ़ोटो ले आए, और इस टूल में जाके, रबड़ के इरेजर के इस टूल में जाके इस फ़ोटो को थोड़ा सा हम यहाँ से मिक्स कर लेंगे ताकि ये फ़ोटो थोड़ी और अच्छी दिखे हमें। इस तरह मिक्स करने के बाद कंट्रोल और इसमें एल्ट और शिफ्ट दबा के इसको बड़ा कर लेंगे यहाँ से, और इसको नीचे ले आएंगे। जैसे नीचे कलाकार का जो नाम है वो दे देंगे हम। ये हमने नाम दे दिए। और ये क्या चीज़ है, ये ये भजन करने वाले हैं, तो भजन प्रवाहक हमने ये दे दिया इनका नाम हेडिंग में। तो ये मुख्य कलाकार हैं जो भजन करने के लिए आ रहे हैं, तो हमने इनका नाम दे दिया। ये हमने एक बार दे दिया। फिर इसका हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डिज़ाइन बाद में हम इसको टेक्स्ट के जो डिज़ाइन है वो हम बाद में सेट करेंगे। पहले हम पोस्टर बना रहे हैं इसका। इसको सेव कर लिया हमने कोई भी नाम से। इसके बाद में इनका जो प्रोग्राम है उसमें क्या-क्या चीज़ें होने वाली हैं इनका भी उन्होंने दिया है कि वो चीज़ें इसमें लिखनी है। जैसे प्रोग्राम कहाँ पे होना है और रात्रि का टाइम क्या है और कहाँ पे होना है, ये चीज़ें हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। एक मार्च तो हमने लिख दिया, और इसके बाद हमें जैसे एक चीज़ और लिखनी है यहाँ पे, रात्रि के आठ बजे से ये आठ बजे श्याम बाबा की इच्छा तक, ये हमने इस पोस्टर के अंदर ऐड कर दिया। ये रात्रि के समय इनका टाइम हो गया कि ये कीर्तन कब होने वाला है, इनका प्रोग्राम। ये ये देने के बाद इसके अंदर हम थोड़ा सा डिजाइन बना लेंगे। यहाँ से इस टूल में जाके सिलेक्शन के और इसको इतना सेलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट एन करके यहाँ से हम इस तरह से कोई भी कलर दे के डिजाइन बना लेंगे। अब इसको पीछे लेके जाएंगे, इसके मूव टूल में जाके कंट्रोल और लेफ्ट ब्रैकेट दबाएंगे तो ये इसके पीछे चला जाएगा। अब ये जो श्री श्याम जी का टेक्स्ट है इसके अंदर हम लेयर में जाएंगे, लेयर स्टाइल और ग्रेडियंट ओवरले, यहाँ पे ग्रेडियंट हम यहाँ पे चेंज कर देंगे। हम कोई भी ग्रेडियंट इसके अंदर लगा देंगे जो हमें अच्छा लगे। जैसे अभी इसके अंदर ये ग्रेडियंट मेरे को अच्छा लग रहा है तो हमने ये लगा दिया। और इतना देने के बाद यहाँ पे लेयर जो थ्री है पीछे का बैकग्राउंड, इसके अंदर थोड़ा सा वेरिएशन देंगे। हम फिल्टर में जाएंगे, ब्लर और रेडियन ब्लर, रेडियल ब्लर हम थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा दिया और ओके कर दिया, तो इसके अंदर थोड़ा सा डिजाइन बन गया ताकि ये अच्छा दिखे। अब इतना करने के बाद यहाँ पे ये तेजी ब्रदर्स जो लिखा हुआ है ये दिख नहीं रहा, तो इसके अंदर ग्रेडियंट हम दे देंगे, लेयर में स्टाइल, लेयर स्टाइल और इसके अंदर ग्रेडियंट ओवरले, यहाँ से जो दिखे वो हम यहाँ पे लगा देंगे जो अच्छी तरीके से दिखे। कोई भी ग्रेडियंट जैसे ये दिख रहा है सही तरीके से, तो इसके अंदर ग्रेडियंट हमने लगा दिया और इसके अंदर भी जो ग्रेडियंट दिख रहा है ये हमने वो लगा देंगे। और अब क्या करेंगे, इसके अंदर हम जो संस्था है उनका यहाँ पे नाम देंगे नीचे, जो आयोजक है। ये हमने उनका नाम दे दिया। इसको हम यहाँ पे लेके आएंगे। और इसके अंदर जो दिखे हमें वो हम कलर दे देंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे और वाइट कलर इसके अंदर हमने दे दिया ताकि ये दिखे।
अब क्या करेंगे, इसके अंदर कंट्रोल शिफ्ट और ई दबाएंगे, सभी को जोड़ लेंगे आपस में। जोड़ने के बाद क्या करेंगे, control A, control X, control V, ये हमने तीन चीज़ें इसके अंदर कट करके रख ली है। अब इसके अंदर क्या करेंगे, ये जो पीछे का बैकग्राउंड है राइट ब्रैकेट से वो हम डिलीट कर देंगे। लेयर में जाएंगे, लेयर यहाँ से डिलीट आएगा और डिलीट लेयर कर देंगे, यस। अब ये पीछे का जो बैकग्राउंड है हमारा डिलीट हो चुका है। अब इसके अंदर हम डिजाइन बनाएंगे यहाँ पे, जैसे इस टूल के अंदर जाके और शिफ्ट दबा के यहाँ पे हम इस तरह से डिजाइन बना लेंगे कोई भी, जहाँ पे जगह खाली है। जैसे हमारे पास इतनी जगह जो खाली है, अब इसके अंदर हम इतना स्पेस बना लेंगे। ये हमने इसके अंदर स्पेस बना लिया। यहाँ भी थोड़ी जगह खाली है तो इतना स्पेस और बना लिया। इतना स्पेस बनाने के बाद और यहाँ पे इसको डिलीट बटन से इसको डिलीट कर देंगे ताकि ये इतना एरिया हमें डिलीट मिले। अब इसके अंदर हम वीडियो ऐड करेंगे, इसको हम पहले सेव कर देंगे और कंट्रोल शिफ्ट एस करके यहाँ से इसके अंदर पीएनजी सेव करेंगे। हम पीएनजी सेव करेंगे, इसे हमने ये नाम देके पीएनजी में अंदर सेव कर दिया। ये पीएनजी में सेव करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम इसका वीडियो लेके आए तो ये पीएनजी के अंदर ऊपर इसके अंदर टाइमलाइन के अंदर फाइल आएगी। अब हम वीडियो सॉफ्टवेयर के अंदर जाएंगे, कोई भी वीडियो का सॉफ्टवेयर है उसके अंदर हम जाएंगे और जैसे हमारे पास ये सॉफ्टवेयर है मोवावी का, इसके अंदर जैसे हम चले गए ऐड मीडिया फाइल और यहाँ से वो हम अपनी फ़ाइल लेके आएंगे जो हमने बनाई थी, पीएनजी के नाम से कौन सी हमने फ़ाइल बनाई थी ये यहाँ पे ये हमने फ़ाइल बनाई थी, इसको ओपन कर लेंगे। ये फ़ाइल हमारी टाइमलाइन के अंदर आ चुकी है। अब इसका साइज़ जैसे सोलह नौ का है तो इसके अंदर साइज़ वन पॉइंट वन का हम दे देंगे ताकि वीडियो के अंदर ये ऐड हो जाए। और इसके अंदर यहाँ से हम नीचे जो भजन इसका लेके आएंगे, जैसे इनका जो भजन है या कोई सॉन्ग है कोई भी पीछे इसका इनका जो लगाना है हमने वो इसके पीछे लेके आएंगे। अब वीडियो लेके आएंगे जो इसके पीछे हमने ऐड करनी है। यहाँ पे हम जैसे हम खाटू श्याम जी का कोई भी भजन लेके आएंगे, जैसे मैं यहाँ पे एक क्लिप लगा रहा हूँ, कोई आप कोई भी भजन लगा सकते हैं या कोई भी सॉन्ग लगा सकते हैं। यहाँ से कोई भी हम उठा लेंगे। जैसे हमने ये क्लिप उठा ली और ये क्लिप इसके नीचे लेके आएंगे हम इस तरह से, और ये इसके ऊपर लेके आएंगे। ये जो हमने पोस्टर बनाया था इसको ऊपर लेके आएंगे इस तरह से। ये 25 सेकंड का हमने इसके अंदर ऐड करना है। अब इसको यहाँ से प्ले करेंगे। अब देखिए ये बाहर जा रहा है इनके पोस्टर, तो हम इस पोस्टर को हम सेट करेंगे। सेट करने के लिए हम यहाँ से इसको कॉपी करके पेस्ट कर लेंगे। कॉपी करके हमने यहाँ पे इसको पेस्ट कर लिया इस तरह से, और एक इसके अंदर हमने टाइमलाइन रख लिया। ये एक पूरा हमने टाइमलाइन इसका रख लिया और जो हमने कॉपी किया था इसको हम ऊपर ले आए। ये ऊपर हमने यहाँ पे लेके आके और इसको हमने क्या किया, यहाँ से इसको छोटा कर लेंगे। अब छोटा कितना करेंगे वो पोस्टर देखेंगे कि पोस्टर कितना है हमारा, इतना पोस्टर है। तो ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे छोटा करके हमने सेट करना है। जैसे मैं दिखा रहा हूँ आपको, इस पे क्लिक करके और यहाँ से इस तरह से छोटा कर लेंगे ताकि ये पोस्टर के अंदर पूरा पूरा आ सके। यहाँ तक जितना हमारा पोस्टर है उतना वीडियो के अंदर हम इसको छोटा कर लेंगे। अब देखिए इसको प्ले करते हैं। अभी भी इसके बाहर आ रहा है वीडियो, तो ये इसका वीडियो आ रहा है जो नीचे है। इसको हम यहाँ से छोटा कर लेंगे, बिल्कुल कम कर लेंगे। यहाँ से यहाँ से इतना बढ़ा के इसको बिल्कुल कम कर लेंगे और इसके यहाँ से हम यहाँ से फेड इन कर देंगे और फेड आउट कर देंगे ताकि ये रहे भी और इसका कोई वजूद भी ना हो। तो हम यहाँ से इसको प्ले करेंगे।
ये देखिए, ये देखिए पूरा पूरा पोस्टर के अंदर आ रहा है ये वीडियो। अब इसको ऊपर नीचे करके हम पूरा सेट कर सकते हैं, जैसे इसको यहाँ से नीचे करके इसको थोड़ा और बढ़ा सकते हैं ताकि पूरे फ्रेम के अंदर ये ऐड हो जाए। ये हमारा इसके अंदर ऐड हो चुका है। हाँ, ये देखिए, हम आपको स्क्रीन बड़ी करके दिखा रहे हैं। हम यहाँ से इसको एक्सपोर्ट करेंगे और यहाँ से इसका ये मोबाइल का जो साइज़ है हम पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कोई भी इसका फाइल का नाम देके इसको हम एक्सपोर्ट करके यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। इसकी क्वालिटी हमें हाई रखनी है और यहाँ से स्टार्ट कर देंगे। तो ये थोड़ी देर के अंदर हमारा एक्सपोर्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट होने के बाद हम इसको प्ले करके आपको दिखाएंगे किस तरह की ये फ़ाइल बन जाएगी। और इसके अंदर हम अब इसको फेसबुक, इंस्टाग्राम पे या कहीं भी आप मोबाइल के अंदर स्टेटस लगाना हो, इसका इंस्टाग्राम के अंदर कोई स्टोरी लगानी हो, स्टेटस लगाना हो तो इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी को भेजना हो व्हाट्सएप के अंदर तो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको जो जानकारी है मेरी तरफ से आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद लगा तो इस वीडियो को, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हम आपको ये फाइल प्ले करके दिखा रहे हैं, एक्सपोर्ट हो गई ये फाइल, यहाँ से प्ले कर लेंगे।